हेलो व्यूवर्स वेल्किम टू माई यूटीब चैनल इस वीडियो में आज मैं आपको स्टोक के कुछ संकेश बताने जा रही हूँ जिनें आप इकनोर बिल्कुल भी ना करें तेज सिर्दर्द बिना किसी करण अचानक तेज सिर्दर्द हो इस दर्द को बरदाश कर पाना मुश्किल लगे तो ये स्टोक हो सकता है बोलने में परिशानी कुछ भी कहने पर जुबान लड़ खड़ाए होट पूरी तरह से नए फैल पाएं बाचीत करने या कुछ भी बोल पाने में परिशानी हो तो ये स्टोक हो सकता है धुंदला दिखाई देना स्टोक आने पर आँखों के सामने अधेरा साथ चाहने लगता है या धुंदला दिखाई देने की प्राब्लम होती है चलने में परिशानी बैलेंस बनाने में दिक्कत हो रही हो चलने पर लड़करा जाएं या खड़ा होना भी मुश्किल हो जाए तो ये स्टोक हो सकता है पैरालिसिस अचानक शरीर का एक हिस्सा सुन होने का एसास हो यदि किसी तरह की हल्चा या सेंसेशन महसूस ने हो पाए तो ये स्टोक हो सकता है चेहरे में बदलाव अचानक चेहरे की किसी हिसे में कमजोरी महसूस करें या चेहरे का एक हिसा लटक जाए तो ये स्ट्रोक हो सकता है ब्रेन स्ट्रोक से बचाव के लिए आप कौन-कौन से उपाय कर सकते हैं ये भी आप जान लीजिए बी-पी कंट्रोल रखें क्योंकि हाई बी-पी से स्ट्रोक का ख़तरा बढ़ता है 25 की उमर के बाद आप नियमित रूप से अपने बी-पी की जाँच करवाते रहें फैमिली हिस्ट्री में किसी को हाई बी-पी की परिशानी रही है तो हर 6 महीने में बी-पी चेक करवाना जरूरी हो जाता है स्मोकिंग अवाइड करें सिगर्ट और तमाखू से स्ट्रेस और क्लोर्टिंग का खत्रा बढ़ता है स्मोकिंग और तमाखू खाना अवाइड करें नमक कम खाएं, सार्टी स्नैक्स या ज़्यादा नमक खाने से बचें ज़्यादा नमक के कारण हाई बीपियर स्ट्रोक का खत्रा बढ़ता है ओली फूड ज़्यादा तेल मसाले वाले स्नैक खाने से बचें ऐसे food cholesterol बढ़ा कर heart को बिमार बना सकते हैं, इसे stroke का खत्रा बढ़ता है मीठा कम खाएं, sugar food limit में खाएं, मीठे में calories जादा होती है इसलिए इनके कारण body fat तेजी से बढ़ता है, इसे heart disease और stroke का खत्रा भी हो जाता है Heart check-up, heart beats regular ने होना stroke का एक बढ़ा कारण है इसलिए 30 की उम्र पार करने के बाद साल में आप एक बार अपना heart check-up जरूर करवाएं exercise करें, रोज 30-45 मिनिट की walk या exercise करें इसे stress और वजन कंट्रोल होगा और stroke का खत्रा टलेगा तो दोस्तों, आज मैंने आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे संकेट बताएं हैं जिससे आप stroke होने के खत्रे को पहले से पहचान सकते हैं इसके साथ ही stroke के बचाग के लिए आप क्या क्या कर सकते हैं ये भी इस वीडियो में मैंने आपको बताया है अगर आपको मेरे द्वारत दी गई ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने प्रेजनों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उन तक भी जानकारी पहुंच सके और वो भी इस वीडियो से लाग उठा सके इसके साथ ही दोस्तों हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर लिजिएगा थैंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो हेवा गूट डे